प्यारे बच्चों, आप लोग ABCD तो रोज लिख रहे हो, लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप लोग लिखते वक्त 4-line copy में lines टच करना भूल जा रहे हो, तो मैं एक बार आपको दोबारा से बता रही हूँ कि ABCD लिखते वक्त किस चीज का ध्यान रखोगे, ये 4-line copy जो मैंने भी red color है, लाल रंग का है, लेकिन बीच के दो line blue है, तो जब भी हम लोग ABCD तक लिखेंगे, बड़े अक्षर में अलग lines को छोआ जाता है, छोटे अक्षर को अलग lines में लिखा जाता है, तो मैं सबसे पहले इस वीडियो में आपको बड़े अक्षर लिखना दिखा रही पहुत ध्यान से देखोगे कि कौन से line को touch करके ABCD लिखते हैं, तो यहां ध्यान दो, उपर के तीन line को छूँकर ही हम capital letter लिख सकते हैं, तो सबसे पहले आपको कौन सा अक्षर आता है, तो देखो मैंने red line से blue line तक दो line खीची और इसका पेट चोड़ गया, यह हो गया A, capital A आप लोगों को मैंने बार-बार बताया है कि हम अधिकतर एक line में 5 अक्षर लिखते हैं, जब ABCD लिखे तो, तो अगला letter क्या है, B, ध्यान से देखोगे, red से blue और उसके बाद 2 अर्द गुलाकार यानी चश्मी के तरह, यह बन गया B, अब B के बाद क्या आएगा, red line से blue line कान के जैसा, फिर क्या आएगा, एक डंडा और एक पेट, यह बन गया आपका B, अब बार यह E की, E के लिए हम क्या करेंगे, फिर red line से blue line तक एक लखिर, एक रेखा, और इसके तीन पैर, एक, दो, तीन, यह हो गया E, तो अभी तेक हमने क्या लिखा, A, B, C, D, E, अब आते हैं अगले अक्षर पे या लेटर पे, F, फिर वही red से blue तक हमने line टाना, और E में हमने तीन पैर बनाये ते, अब हम बनाएंगे सिर्फ दो, यह बन गया F, F और fish, F के बाद अब जी लिखना, जी बिलकुल शुरुआत C के तरह ही करोगे, यह हमने C ल एक डुशुम, यह बन गया G, G के बाद क्या है, H, H के लिए हमने दो दिवाल खेचे, और दोनों दिवाल को जोड दिया, फिर देखो red line से blue line तक ही हम जा रहे हैं, अब आएगा अक्षर I, वान लिखा हमने, उपर red line में एक लखिर, और नीचे blue line में, यह बन गया I, after I, J, उपर एक छट बनाएंगे, और डंडा देकर इसका पैर घुमा देंगे, यह क्या बन गया, J, तो अब इते कौन से letters हो गया, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, अब आजाओ आगे, एक line खीच कर हमने दो पंक बना दिये, यह हो गया K, K, इसके बाद red से नीचे एक line और इसके पैर आगे बढ़ा दिये, यह बन गया L, K, L, अब बारी है M की, M के लिए पहले उपर जाओ, फिर नीचे आओ, फिर उपर, फिर नीचे, यह दो पहाड है, तो यह हो गया M, और अगर हम एक ही पहाड बनाएंगे, तो दो line खीच कर बीच में हम बस चोड़ देते हैं, ऐसे तिरचा, तो यह हो गया N, इसके बाद है O, आप सिफ ध्यान देना कि line कैसे मैं हम चूँ रही है, अब P के लिए फिर देखो red line से, blue line, और एक blue line तक हमने उसके कान को मोड़ दिया, P, उसके बाद O की तरह लिखकर एक पूछ लगा दिया, तो Q, फिर line खीच कर P हमने लिखा और इसकी पूछ बना दी तो बन गया R, R के बाद आधा C लिखकर फिर C को घुमा दो, उसे कहते हैं S, S के बाद उपर line और नीचे, बिचो बिच, T, तो यह हो गया हमारा P, Q, R, S, T, अब आजाएगा U, U बहुत आसान है, नीचे आओ, गुमा कर उपर जाओ, यह गोल हो गया तो U, और अगर ऐसे तिलची रिखा के तरह नीचे आएंगे और उपर जाएंगे तो यह बन गया V, और जब U को दो बार लगा देते हैं तो वो हो जाता है W या W, तो हम W को लेक इसलिए इसका नाम पड़ा W, डबलू के बाद फिर उपर के तीन लाइन को छूकर हमने बनाया काटकूट के X, अगर आधा और फिर पूरा बनाया तो बन गया Y, और हम आते हैं अंतिम लेटर पे वो है, उपर लाइन खिचा, फिर तिरची रिखा, फिर बराबर Z, तो यह ह होगे हमारे English Alphabet के Capital Letters, Capital यानि बड़े, इसे हम कहते हैं Capital यानि बड़े अक्षर, जो कितने हैं? 26 है, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, अब मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपनी कॉपी में ऐसे ही सुन्दर अक्षर पिरोकर लिखोगे, इसके बाद वाले वीडियो में आपको मैं छोटे अक्षर कैसे लिखते हैं अब वो बताऊंगी